दोस्तों कुम कुम भागे हैं मैं काफी बड़ा टूश्ट देखने को मिलेगा जहां पर सिड और प्राची की साधी को लेकर पलवी एक वाफिर से काफी ज़्यादा एक्साइटिड हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि प्राची और सिड की साधी कर लेनी चाहिए लेकिन दोस्त दोस्तों अगर साधी हो जाए तो इसमें कोई दिक्कत भी नहीं रहने वाली दोस्तों आप जानते ही हैं कि किस तरीका से सिड और प्राची की साधी को लेकर एक बार फिर से बात बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही हैं लेकिन दोस्तों इस चीज़ पे ना ही रणवीर की मंजूरी होगी और ना ही प्राची की मंजूरी होगी और ना ही सिड की क्योंकि सिड भी जानता है कि प्राची कितना प्यार करती हैं रणवीर से और रणवीर कितना प्यार करता है लेकिन दोस्तों इस समय आलिया और रिया काफी ज़्यादा खुश नजर आने वाली हैं कि चलो फाइनली सिट की साधी अब होने जा रही है प्राची से लेकिन दोस्तों साधी हो ही नहीं पाएगी क्योंकि कहानी में वाकई में एक दिल्चस मोड आ चुका है जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से लगातार प्राची बोलती हुई नजराने वाली है कि मैं क लोगों को बता देना चाहता हूं कि जल्दी ही आप लोगों के बीच में खुलासा होने जा रहा है जब बात का पता चलेगा कि हां यह जो सब कुछ रणबीर और प्राची के लिए बोल रहा था सिट यह टोटल फेक था क्योंकि दोस्तों सिट को जो इसमें एक वो दिया ग सब्सक्राइब करने के बाद मैं वीडियो को लाइक करें एंड कोमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बताएं